मंडियों में भाव ज़्यादा मिलने की वजह से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर गेहूं की खरीदी काफ़ी कम हो पा रही है। किसानों को कहां पर बेचना चाहिए और गेहूं के निर्यात की क्या सब अपडेट है, जानेंगे पूरी रिपोर्ट इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं एमसूरवा एग्रो का डिजिटल पेज। गेहूं की नई फसल मंडियों में अब आने लगी है। हालांकि बिहार और उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में अभी भी गेहूं की कटाई शुरू नहीं हुई है, लेकिन जिन जिन मंडियों में आवक पहुंच रही है, भाव में अब हल्की गिरावट देखने को मिल रही है, पर ये भाव फिर भी एमएसपी से काफी ज्यादा है। किसानों को उनकी फसल का वाजिब भाव मिल सके, इसके लिए कई राज्यों में एक अप्रैल से गेहूं खरीद शुरू हो गई है, जहां दो हजार पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से गेहूं खरीद निर्धारित की गई है। बीते वर्ष के मुकाबले चालीस रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से दाम बढ़ाए गए हैं, लेकिन मंडी में सरकार द्वारा जो मूल्य का निर्धारण किया गया है उससे अधिक दामों पर व्यापारी गेहूं खरीद रहे हैं। किसानों ने बताया कि एमएसपी से अधिक दामों में व्यापारियों द्वारा गेहूं खरीदा जा रहा है। सरकार ने जो मूल्य का निर्धारण किया है वो कम है, इसीलिए मंडी की ओर रुख कर रहे हैं। डीजल और खाद पर लगातार पैसे बढ़ रहे हैं, ऐसे में एमएसपी पर फसल का वाजिब मूल्य नहीं मिल पा रहा है। पिछले साल के मुकाबले एमएसपी बढ़ाया तो गया है, पर बाकी सब चीजें जिस तरीके से महंगी हो गई है उसकी तुलना में किसानों को अभी भी नुकसान ही हो रहा है। किसानों को फिलहाल मंडियों का ही रुख करना चाहिए, क्योंकि गेहूं की फसल में सौ रुपये की तेजी को भी बहुत अच्छी तेजी मानी जाती है और मंडियों में एक एवरेज की बात करें तो मस्फ से बहुत अधिक देखने को मिल रही है। पर गेहूं को लेकर एक अच्छी खबर यह है कि इसका निर्यात लगातार बढ़ रहा है। भारत ने वर्ष दो हज़ार इक्कीस से बाईस में पचास बिलियन डॉलर की कृषि प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट किया है, जो अब तक का सबसे ज़्यादा है। एग्री प्रोडक्ट्स के निर्यात के तहत गेहूं के निर्यात में सबसे ज़्यादा दो सौ तिहत्तर फीसदी का इजाफा देखने को मिला है। भारत जो कि सबसे ज़्यादा गेहूं उत्पादक देशों में है, इसमें गेहूं के निर्यात में दो सौ तिहत्तर फीसदी से अधिक की वृद्धि दर्ज की। आंकड़ों की बात करें तो यह दो हज़ार बीस से इक्कीस में पाँच सौ अड़सठ मिलियन डॉलर से लगभग चार गुना बढ़कर दो हज़ार इक्कीस से बाईस में दो हज़ार उन्नीस मिलियन डॉलर के करीब पहुंच गया। हाल ही में केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा है कि भारत दो हज़ार बाईस से तेईस में रिकॉर्ड दस मिलियन टन गेहूं निर्यात करने का लक्ष्य लेकर चल रही है, यानी कि एक करोड़ लाख टन। और अगर इस लक्ष्य को भारत पूरा कर लेता है तो गेहूं के भाव में तेजी बन सकती है। गेहूं निर्यात को लेकर भारत की गेहूं के सबसे बड़े आयातक देश इजिप्ट के साथ बातचीत चल रही है। इजिप्ट दुनिया में गेहूं का सबसे बड़ा आयातक देश है, इसीलिए अगर वहां पर भारत का गेहूं पहुंच जाए तो निर्यात को एक और अच्छा सपोर्ट मिलता हुआ दिखेगा। सबसे पहले वह रूस और यूक्रेन से गेहूं खरीदता था, लेकिन स्थिति सामान्य नहीं होने के कारण अब वहां से गेहूं की सप्लाई नहीं हो रही है। रूस यूक्रेन की वजह से वैश्विक परिस्थितियों में भारत को अफ्रीका और मिडल ईस्ट रीजन में भी गेहूं निर्यात के नए बाजार मिलने की पूरी संभावना है। गेहूं की खेती भारत में अधिकतर किसानों द्वारा की जाती है। इसका मतलब कि लगभग सभी किसान गेहूं से जुड़े हुए हैं, इसीलिए इसके भाव में तेजी बननी भी चाहिए और बनने की उम्मीद भी लगा लगाई जा रही है। और साथ ही किसानों को गेहूं एक्सपोर्ट करने के लिए खुद आगे आना चाहिए, जिससे उसको और भी ज़्यादा लाभ मिल सके।